नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम देखेंगे हैलोएल्केन्स एवं हैलोएरीन्स की प्रश्नोत्तरी सीरीज को। अभी तक हमने इस अध्याय से संबंधित सारे टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ा, साथ ही साथ कुछ टॉपिक के अंदर हमने प्रश्नों को भी सॉल्व किया था। लेकिन आज हम संपूर्ण पाठ से संबंधित प्रश्नों को आपके समक्ष लेकर आए हैं, जिनको हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे। चर्चा करने का विस्तृत नजरिया होगा, हम विस्तृत रूप से उनको चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से प्रश्नों को हल किया जाएगा, किस प्रकार से प्रश्नों को परीक्षा में हल किया जाता है और किस प्रकार की ट्रिक्स उनमें यूज की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्नों से। पहला प्रश्न हमारे पास आएगा, निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए एवं प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एल्किल हैलाइड में भी उनका पहचान करना है। साथ ही साथ बताना है वो एलिलिक होगा या बेंजाइलिक होगा या बिनाइलिक होगा एवं एरिल हैलाइड होगा। इन सबको पहचानेंगे। और यहाँ पर जो हमें दे रखा है वो ये यौगिक दे रखा है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यौगिक दे रखा है सी एच थ्री का whole twice C H C H, फिर ब्रैकेट के अंदर सी एल है, फिर सी एच थ्री है। इसको किस प्रकार से सॉल्व करेंगे हम देखेंगे। यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो ब्रैकेट के अंदर है उनको छोड़ देंगे। तो यहाँ पर ब्रैकेट के बाहर क्या क्या है, तो ये है हमारे पास सी एच, तो इस सी एच को इस तरह से लिखेंगे, इस सी एच को यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे, यहाँ पर सी एच और इस सी एच के साथ यहाँ पर लिख लेंगे सी एच थ्री। अब यहाँ पर इस सी एच के साथ एक सी एल जुड़ा हुआ है तो ये सी एल इसके साथ आ जाएगा और इस सी एच के साथ सी एच थ्री दो जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर एक तो यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री और एक यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री। ये बन गया हमारे पास कंपाउंड। अब इस कंपाउंड का नामकरण करना है। क्या नामकरण करना है? आईयूपीएसी। तो आईयूपीएसी नामकरण कैसे करेंगे, हमने सीखा भी था। हम कार्बन की गिनती वहां से करेंगे जहां से हैलाइड सबसे नजदीक हो, क्योंकि आईयूपीएसी नामकरण क्या कहता है कि जो हैलाइड यौगिक हमारे पास, हैलाइड जो तत्व है, उन तत्वों को सबसे कम नंबर देना है। तो हैलाइड सबसे नजदीक कहाँ से होगा? अगर हम यहाँ से काउंट करते हैं वन कार्बन, ये हो गया दूसरा कार्बन, ये हो गया तीसरा और ये हो गया चौथा। आप चाहो तो चौथा इसको मान सकते हो, लेकिन हमारे पास सीधी रेखा में कार्बन प्रेजेंट है तो हमने सीधी रेखा में इसको माना। अगर हम यहाँ से गिनती शुरू करते हैं वन और टू, थ्री और ये फोर, तो हमारा जो क्लोरीन है वो तीसरे नंबर पर आ रहा है। अगर हम बाएं से दाएं की तरफ जा रहे हैं तो हम कहाँ से गिनती शुरू करेंगे? हम गिनती शुरू करेंगे दाएं से बाएं की तरफ, क्योंकि दूसरे नंबर पर क्लोरीन आ रहा है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरो, और यहाँ पर कार्बन कितने हैं? चार हैं। चार कार्बन के लिए आ जाएगा ब्यूटेन। तो यहाँ पर इसका यौगिक का नाम हुआ टू क्लोरो ब्यूटेन। अब ये कह रहा है कि ये प्राथमिक होगा, द्वितीयक होगा या तृतीयक एल्किल हैलाइड होगा। हमें ये पता तो है कि ये एल्किल हैलाइड है क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड कहीं पर भी नहीं है, बेंजीन भी नहीं है इसमें कहीं पर, बिनाइल भी नहीं है क्योंकि डबल बॉन्ड है ही नहीं कहीं पे, एरिल हैलाइड भी नहीं होगा क्योंकि एरिल किसके लिए यूज होता है? बेंजीन के लिए। तो हमें ये पता है कि एल्किल हैलाइड है, हमें सिर्फ ये देखना है कि ये टर्सरी है या सेकेंडरी है या प्राइमरी है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कि ये जो कार्बन है जिसके साथ हैलाइड जुड़ा हुआ है, इसी कार्बन को तो हम देखेंगे। इस कार्बन को कितने अन्य कार्बन ने घेरा हुआ है उतने डिग्री का यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास, एल्किल हैलाइड हो जाएगा। तो ये हो गया एक कार्बन, ये हो गया दो कार्बन, तो दो कार्बन घेरे हुए हैं तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, टू डिग्री एल्किल हैलाइड। यही आपको पहचानना था यहाँ पर कि ये क्या है, प्राथमिक हो गया, द्वितीयक हो गया या तृतीयक होगा। तो ये यहाँ पर होगा द्वितीयक एल्किल हैलाइड। अब चलिए दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर ले रखा है, निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए एवं प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एल्किल हैलाइड में पहचान करें। ठीक है, यही यहाँ पर दे रखा है जो पहला क्वेश्चन था, उसी की तरह यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है। तो करना आपको क्या है, सबसे पहले मैंने क्या किया, ब्रैकेट में जो ले रखा है उसको छोड़ देंगे। तो ब्रैकेट वाले छोड़ देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पर आ जाएगा सी एच टू, यहाँ पर कार्बन और यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री नहीं आएगा, ये सी एच टू होगा। यहाँ पर एक गलती से हो गया होगा, सी एच टू आना है यहाँ पर, और यहाँ पर आ जाएगा सी एच टू और ये हो जाएगा आई। अब देखिए इस कार्बन के साथ सी एच थ्री का होल ट्वाइस जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर हो जाएगा सी एच थ्री, एक सी एच थ्री ये हो गया, एक सी एच थ्री यहाँ पर ये हो गया। अब देखिए हमने कहा था कि कार्बन की गिनती आप कहाँ से शुरू करेंगे, आप कार्बन की गिनती वहाँ से शुरू करेंगे जहाँ से हैलाइड सबसे नजदीक हो। तो हैलाइड यहाँ से सबसे नजदीक है, वन कार्बन, ये हो गया टू कार्बन, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर। इसकी गिनती आप यहाँ शुरू नहीं कर सकते हैं, वन टू और ये थ्री, तब तीन ही कार्बन होंगे। लेकिन आईयूपीएसी क्या कहता है, सबसे पहले आपको क्या देखनी है, सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला को देखना है। तो सबसे लंबी कार्बन श्रृंखला यहाँ पर ये थी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा वन, और यहाँ पर आ जाएगा आइडो। और कार्बन की कितनी संख्या है, कार्बन की संख्या को देखने से पहले हमें ये देखना है कि दूसरे कार्बन के ऊपर दो मिथाइल भी जुड़े हुए हैं। हमने आइडो क्यों लिया पहले, क्योंकि आईयूपीएसी ये भी कहता है कि सबसे पहले आपको ये देखना है कि अल्फाबेटिकली कौन सा पहले आ रहा है। तो ए पहले आता है, आई पहले आता है, फिर एम आता है, मिथाइल है ना, एम आएगा। तो अब आएगा वन आइडो, फिर डैश टू कॉमा टू, यानी कि दो कार दूसरे कार्बन पर दो मिथाइल लगे हुए हैं, तो टू टू डाई और फिर आ जाएगा मिथाइल, और लास्ट में कितने आएंगे, कार्बन की संख्या आ जाएगी। कार्बन की संख्या कितनी है, चार है, तो चार कार्बन के लिए क्या आएगा, ब्यूटेन। तो इस यौगिक का नाम हुआ यहाँ पर one iodo two two di methyl butane. अब दूसरा यहाँ पर प्रश्न आता है कि ये द्वितीयक है या प्राइमरी है या तृतीयक है। तो आप देखेंगे कि जो हमारा केंद्रीय कार्बन है यहाँ पर जिसके साथ हैलाइड जुड़ा हुआ है, यहाँ पर देखिए इस हैलाइड वाले कार्बन के साथ अन्य कितने कार्बन जुड़े हुए हैं उतने डिग्री का वहां पर एल्किल हैलाइड बन जाएगा। तो यहाँ पर इस कार्बन के साथ आयोडीन जुड़ा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। इस कार्बन के साथ एक ही कार्बन डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, इस कार्बन के दो मिथाइल और जुड़े हुए हैं, इसके साथ नहीं जुड़े हुए हैं, इसके साथ जुड़े हुए हैं, इसके साथ सिर्फ एक ही कार्बन यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा वन डिग्री एल्किल हैलाइड, या आप इसको कह सकते हैं प्राथमिक एल्किल हैलाइड। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर ये दे रखा है सी एच थ्री, यहाँ पर ये दे रखा है, सेम क्वेश्चन है, आईयूपीएसी नाम लिखना है और प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एल्किल हैलाइड में पहचान करनी है। तो जैसा कि मैंने कहा था, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ब्रैकेट के अंदर है उनको छोड़ देना है। तो यहाँ पर क्या आएगा सी एच थ्री और ये हो जाएगा कार्बन, और इस कार्बन के बाद यहाँ पर सीधे ये सी एच टू और सी एच थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर सी एच टू ये हो जाएगा सी एच थ्री। अब देखिए इस कार्बन के साथ एक जुड़ा हुआ है सी एल, जो ब्रैकेट के अंदर है उसका मतलब है कि ये जो कार्बन है इस कार्बन के साथ ये सी एल जुड़ा हुआ है, और इसी कार्बन के साथ यहाँ पर ब्रैकेट में क्या जुड़ा हुआ है, सी टू एच फाइव जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर लिख लेंगे सी टू एच फाइव। आप चाहो तो इस सी टू एच फाइव को किसी दूसरे ढंग से भी लिख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से लिखा जाएगा। यहाँ पर इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं सी एच टू और यहाँ पर हो जाएगा सी एच थ्री। ये भी तो वही हुआ सी टू और एच फाइव। मैंने इसको इस प्रकार से क्यों लिखा, ताकि जो कार्बन की गिनती है वो कहीं पे गलत ना हो जाए। ठीक है, अब हम गिनती कहाँ से शुरू करेंगे कार्बन की, सबसे लॉन्ग चेन कौन होगी, ये तो हमें तभी पता चलेगा जब हम गिनती करेंगे।
हम गिनती कहाँ से करेंगे? यहाँ पर इस कार्बन के साथ यहाँ पर क्लोरीन लगा हुआ है, तो क्लोरीन को सबसे कम नंबर देना है, तो इसका मतलब हम गिनती कहाँ से शुरू करेंगे? अगर हम यहाँ से गिनती शुरू करते हैं वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है। अगर हम यहाँ से शुरू करते हैं वन टू थ्री और ये फोर, लेकिन हम फोर इसको भी तो मान सकते हैं फोर और ये फाइव। अब ये लॉन्ग चेन ये हो गई ना, अब ये लॉन्ग चेन है तो इसका मतलब ये वाली जो गिनती है ये हमारी गलत है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ चार ही कार्बन आ रहे हैं, जबकि आईयूपीएसी कहता है कि आपको सबसे लॉन्ग चेन ढूंढनी है, तो लॉन्ग चेन यही थी। जब हमने यहाँ से इस तरफ के लिए गिनती शुरू करी, यहाँ से इस तरफ देख रहे हैं आप, तब हमारे पास जो कार्बन आया जिसके साथ हैलाइड जुड़ा हुआ है वो है तीसरा कार्बन। अगर हम यहाँ से भी करते हैं तब भी तीसरा ही आएगा, तो ये दोनों तरफ से सही है, आप यहाँ से करें या यहाँ से करें। तो यहाँ पर क्या जाएगा, थ्री और यहाँ पर क्लोरो और यहाँ पर तीसरे कार्बन के साथ एक मिथाइल भी जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री मिथाइल। और कार्बन कितने हैं यहाँ पर, पांच है, तो पांच कार्बन के लिए क्या आ जाएगा, पांच कार्बन के लिए यहाँ पर आ जाएगा पेंटेन। तो इस यौगिक का नाम हुआ three chloro three methyl pentane. अब दूसरा यहाँ पर प्रश्न आ रहा है कि ये प्राथमिक है या द्वितीयक है या तृतीयक है। तो अब देखिए जिस कार्बन के साथ हैलाइड जुड़ा हुआ है वो ये कार्बन है, ये कार्बन कितने अन्य कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है ये हमको देखना है। यहाँ पर देखिए एक तो ये कार्बन है डायरेक्ट रूप से जुड़ा हुआ है, एक ये है और एक ये है, तो कितने कार्बन हुए, तीन कार्बन। तीन कार्बन के लिए क्या आएगा, तृतीयक एल्किल हैलाइड। तो ये क्या हो गया हमारा, तीन डिग्री एल्किल हैलाइड हो गया, क्योंकि जो केंद्रीय कार्बन है जिसके साथ हैलाइड जुड़ा हुआ है उसको तीन अन्य कार्बन ने घेरा हुआ है, इसलिए ये तीन डिग्री एल्किल हैलाइड होता है। अब चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए एवं प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एल्किल हैलाइड में पहचान भी करनी है। तो यहाँ पर ये यौगिक दे रखा है, इस यौगिक को भी आपको सेम ही करना है, लेकिन आप ध्यान रहे यहाँ पर हमारे पास डबल बॉन्ड आ गया है, तो इस डबल बॉन्ड को आपको मेंशन भी करना है जब भी आप इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे, यानी कि आप इसको अपनी तरह से बनाएंगे तो कुछ इस तरह से बनाएंगे, C H three C H और यहाँ पर हो जाएगा डबल बॉन्ड बीच में, फिर सी एच और यहाँ पर सी, और इसके साथ यहाँ पर क्या क्या जुड़ा हुआ है, एक तो जुड़ा हुआ है बी आर, आप देख पा रहे हैं, और दो सी एच थ्री जुड़े हुए हैं, तो एक हम यहाँ से जोड़ देंगे, एक हम यहाँ से जोड़ देंगे। अब इसकी गिनती कहाँ से शुरू करेंगे ये देखना जरूरी है। आईयूपीएसी ये कहता है अपने रूल के अंदर कि जब डबल बॉन्ड के साथ कोई ब्रोमीन जुड़ा होता है या डबल बॉन्ड यौगिक के साथ कोई हैलाइड जुड़ा है, जैसे यहाँ पर जुड़ा हुआ है और डबल बॉन्ड भी है, तब कार्बन की गिनती वहां से शुरू होगी जहां से डबल बॉन्ड सबसे नजदीक पड़ रहा हो। तो सबसे नजदीक कहाँ से है, यहाँ से है वन टू थ्री फोर और ये हो गया फाइव। अगर हम यहाँ से गिनती शुरू करते हैं तो वन टू थ्री, फोर और फाइव। अगर हम यहाँ से कर रहे हैं बाएं से दाएं, तब हमारे पास दूसरे कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड आ रहा है, लेकिन जब हम दाएं से बाएं की तरफ कर रहे हैं तो तीसरे कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड आ रहा है। तो सही वाला कौन सा होगा? सही वाला होगा जब हम बाएं से दाएं की तरफ जा रहे हैं, जबकि जब हम दाएं से बाएं की तरफ आ रहे हैं तो वो हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि उसमें डबल बॉन्ड अधिक संख्या पर प्राप्त हो रहा है। तो इसका नामकरण किस प्रकार से लिखेंगे? इसका नामकरण ये भी कहा जाता है कि जो डबल बॉन्ड यौगिक हैं वो हमेशा बाद में मेंशन किया जाता है, यानी कि डबल बॉन्ड का जो नाम है उसको बाद में लिखा जाएगा यौगिक के अंत में। पहले हम किसका लिखेंगे? उस यौगिक का लिखेंगे जो अल्फाबेटिकली पहले आ रहा होगा। तो अल्फाबेटिकली पहले कौन आ रहा है? ये वाला आ रहा है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? फोर, और यहाँ पर ब्रोमीन की जगह ब्रोमो, यही होगा। और फिर फोर के साथ ही क्या जुड़ा हुआ है? फोर मिथाइल, और कार्बन कितने हैं यहाँ पर? कार्बन है यहाँ पर पांच, तो कार्बन के लिए आ जाएगा पेंट, और फिर दूसरे कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड, तो दो, और यहाँ पर हो जाएगा ईन। तो इस यौगिक का नाम हुआ four bromo four methyl pent two ene. अब यहाँ पर दूसरा लिखा हुआ है कि ये प्राथमिक होगा, द्वितीयक होगा या तृतीयक होगा। प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक हम तब देखते हैं जब हमारे पास कार्बन और कार्बन के मध्य सिंगल बॉन्ड होता है। जब हमारे पास डबल या ट्रिपल बॉन्ड होते हैं तब हम उसको दूसरे नाम से देखते हैं, लेकिन अभी हम तृतीयक बॉन्ड की बात तो कर नहीं रहे हैं, अभी हम सिर्फ द्वितीयक बॉन्ड की बात कर रहे हैं। तो इसमें हमें सिर्फ ये देखना है कि ये एलिलिक होगा या बिनाइलिक होगा। बेंजाइल भी नहीं होगा, एराइल भी नहीं होगा, क्योंकि ये तो बेंजीन के लिए कहा जाता है। तो एलिलिक होगा ये या फिर बिनाइल होगा। तो ये होगा हमारा एलिलिक समूह, क्योंकि जब कार्बन और कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड होता है, जैसे यहाँ पर कंडीशन बन रही है, आप देख पा रहे होंगे ये कंडीशन बन रही है यहाँ पर, इनके मध्य जब डबल बॉन्ड है, इसी डबल बॉन्ड के साथ जब एक अन्य कार्बन जुड़ा हो सिंगल बॉन्ड के साथ ये, और उस सिंगल बॉन्ड के साथ एक जुड़ा हो हैलाइड, तो वो समूह हमारा कहलाता है एलिलिक समूह, और इस यौगिक को हम कहेंगे यहाँ पर एलिलिक हैलाइड। तो ये हो जाएगा एलिलिक या फिर एलिल हैलाइड कह सकते हैं इसको, एलाइल हैलाइड भी कहा जाता है इसको। तो हम यहाँ पर एलिल हैलाइड लिखेंगे। अगर हम इंग्लिश में पढ़ते हैं इसको तो एलाइल हैलाइड पढ़ते हैं। तो ये यौगिक कौन सा हुआ? एलिल हैलाइड हुआ। आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जब कार्बन और कार्बन के मध्य डबल बॉन्ड हो और उस डबल बॉन्ड कार्बन के साथ एक कार्बन जुड़ा हो सिंगल बॉन्ड से, और उस सिंगल बॉन्डेड कार्बन के साथ जुड़ा हो एक हैलाइड, वो होता है हमारा एलिलिक हैलाइड। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए एवं उनको प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक एल्किल हैलाइड में पहचाने। साथ ही साथ आप बताएंगे वो एलिलिक है या बेंजाइलिक है या बिनाइल है या, या फिर एरिल हैलाइड है। सबसे पहले हम करेंगे क्या, वही रूल अप्लाई करेंगे जो हमने इससे पहले वाले यौगिकों के साथ किया था। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले उनको छोड़ देंगे जो ब्रैकेट के अंदर है। तो यहाँ पर हो जाएगा C H three C H और यहाँ पर डबल बॉन्ड सी और इसके साथ जुड़ा हुआ है सी एच टू और यहाँ पर सी एच, यहाँ पर ये लिखा है ना मैंने, और फिर इस सी एच के साथ जुड़ा हुआ है दो सी एच थ्री, यहाँ पर इसी प्रकार से लिखेंगे सी एच थ्री, ठीक है। और इस कार्बन के साथ यहाँ पर जुड़ा हुआ है एक सी एल, हो गई इस कार्बन की सारी संयोजकता पूरी। यहाँ पर दो ये बॉन्ड हैं और दो ये हैं, चार, चार ही संयोजकता होती है कार्बन की। तो ये पूरा यौगिक हमारे पास प्राप्त हो गया है। अब आपको करना क्या है, गिनती कहाँ से शुरू करनी है ये देखना है। सबसे लॉन्ग चेन कौन सी है, यही है हमारी सबसे लॉन्ग चेन, यहाँ से सीधी रेखा में जा रही है ना ये वाली। तो ये हो जाएगा हमारा एक कार्बन, ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा पांच, ये हो जाएगा छह। तो इस यौगिक का नाम क्या होगा, सबसे पहले आप किसको लिखेंगे, क्लोरीन को। तो क्लोरीन के लिए क्या आएगा, थ्री क्लोरो, फिर आ जाएगा डैश, और यहाँ पर पांचवें कार्बन के साथ एक मिथाइल जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव मिथाइल, और कार्बन कितने हैं, छह हैं, तो छह कार्बन के लिए क्या आ जाएगा, हेक्स, और एक डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड कौन से कार्बन के साथ है, दूसरे और तीसरे कार्बन के साथ है, तो पहला जो कार्बन होगा उसको हम यहाँ पर मेंशन करेंगे, तो हेक्स टू इन। इस यौगिक का नाम हुआ three chloro five methyl hex two ene. अब आपको देखना है ये तृतीयक है या द्वितीयक है या फिर प्राथमिक है, तो ये सब तो नहीं है क्योंकि इसके साथ डबल बॉन्ड मेंशन है। अब आप देखेंगे ये एलिल हैलाइड है या विनाइलिक हैलाइड है, इन दोनों में ही देखना है ना आपको। तो एलिल हैलाइड हमने इससे पहले डिस्कस किया था, इस प्रकार की कंडीशन तो नहीं बन रही है यहाँ पर जैसे हमारी पहले वाले यौगिक में बनी थी। यहाँ पर क्या बन रहा है कि डबल बॉन्ड कार्बन के साथ डायरेक्ट क्लोरीन जुड़ा हुआ है या हैलाइड जुड़ा हुआ है, तो इस प्रकार के समूह को कहा जाता है विनाइल हैलाइड या फिर विनाइल ग्रुप इसको कहा जाता है। और विनाइल ग्रुप के साथ जब अगर कोई हैलाइड जुड़ा हो तो उसको कहा जाता है विनाइल हैलाइड या फिर विनाइलिक हैलाइड कहा जाता है उसको। तो यहाँ पर हम विनाइल हैलाइड लिख रहे हैं या फिर आप विनाइलिक हैलाइड भी लिख सकते हैं। तो ये यौगिक हुआ हमारा विनाइलिक हैलाइड और इस यौगिक का नाम है three chloro five methyl hex two ene. ये इसका आईयूपीएसी नामकरण हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है, आईयूपीएसी नाम भी लिखना है इसका और इसको पहचानना है कि ये प्राथमिक है, द्वितीयक है या तृतीयक है। साथ ही साथ इसको देखेंगे ये एलिलिक है या बेंजाइलिक है या फिर विनाइलिक है या फिर एरिल हैलाइड है। हम देखेंगे सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे सी सिक्स एच फोर लिखा हुआ है। सी सिक्स एच फोर का मतलब क्या होगा, यहाँ पर जरूर बेंजीन होगी, तो यहाँ पर क्यों ना हम पहले ही बेंजीन बना दें। बेंजीन यहाँ पर बन गई है, इस प्रकार से हम बेंजीन बना लेंगे। ये आपकी बेंजीन तैयार हो गई है यहाँ पर। इस बेंजीन को हम यहाँ पर रिंग स्ट्रक्चर भी दे देंगे। अब बन गया ये बेंजीन रिंग।
अब यहाँ पर लिख रखा है, इसमें क्या है, क्लोरीन भी जुड़ा हुआ है। क्लोरीन अगर मैं यहाँ पर जोड़ दूं, ये क्लोरीन हो गया हमारा। फिर इसके साथ जुड़ा हुआ है C H two, C H, फिर सी एच थ्री का होल ट्वाइस, ये भी जुड़े हुए हैं। ये कहाँ पर जुड़े हुए हैं, पैरा पोजीशन पर। अगर ये पैरा है तो इसके बिफोर जो है यहाँ पर ये भी पैरा होगा। अगर ये पैरा है तो ये भी पैरा होगा, ठीक है। अगर ये पैरा है तो इस पैरा के साथ जुड़ा हुआ है सी एच टू और यहाँ पर सी एच, और इस सी एच के साथ जुड़ा हुआ है दो सी एच थ्री, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर भी सी एच थ्री। ये यौगिक हो गया हमारे पास। अब देखिए, अगर मैं इस क्लोरीन को वन मान लूं, इसको दो मान लूं, इसको तीन और इसको चार कार्बन और इसको पांच, पांच को हमें गिनने की आवश्यकता है नहीं क्योंकि वहां पर कोई भी समूह लिखा नहीं है तो हमको उसको गिनना भी नहीं है। तो आप इसका नाम कैसे लिखेंगे, यहाँ पर पहले पे क्या है, क्लोरीन है, तो क्लोरीन को ही मेंशन करेंगे क्योंकि अल्फाबेटिकली भी क्लोरीन पहले आ रहा है फिर ये ग्रुप आ रहा है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन क्लोरो, फिर आ जाएगा डैश, चौथे ग्रुप के साथ यहाँ पर जुड़ा हुआ है ये वाला यौगिक, यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, ये यौगिक जुड़े हुए हैं ना, इस यौगिक के साथ जुड़ा हुआ है यहाँ पर सी एच थ्री, आप देख पा रहे हैं। हमने यही चीज यहाँ पर मेंशन करनी है। उससे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पर चौथे वाले कार्बन के साथ, यानी कि बेंजीन के चौथे कार्बन के साथ क्या जुड़ा हुआ है, ये समूह जुड़ा हुआ है। तो आप यहाँ पर चार लिखेंगे, फिर डैश कर देंगे, फिर ब्रैकेट बनाएंगे। ब्रैकेट क्यों बनाएंगे, जो यहाँ पर ये अलग सा समूह जुड़ा हुआ है इसको मेंशन करेंगे ब्रैकेट के अंदर, इसका पूरा आईयूपीएसी नाम लिखेंगे ब्रैकेट के अंदर। तो यहाँ पर देखेंगे टू मिथाइल लिखा हुआ है, दूसरे कार्बन के साथ एक मिथाइल जुड़ा हुआ है तो टू मिथाइल आ जाएगा। अब दो मिथाइल तो यहाँ पर आ गया, अब इस पूरे यौगिक का नाम क्या होगा, ये हो गया वन कार्बन, ये हो गया दो, ये हो गया तीन। तीन कार्बन के लिए क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा प्रोपाइल। इस यौगिक का नाम क्या हुआ, टू मिथाइल प्रोपाइल, और फिर आ जाएगा बेंजीन। अब आप देखेंगे कि ये यौगिक का क्या नाम हो गया, पूरे यौगिक का, इसका नाम हुआ वन क्लोरो फोर, फिर ब्रैकेट के अंदर है टू मिथाइल प्रोपाइल बेंजीन, ये यौगिक का नाम हो गया। और ये हो गया हमारा एरिल हैलाइड, क्योंकि जो बेंजीन है उसके साथ हैलाइड जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये हो गया हमारा एरिल हैलाइड। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास ये है, निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखने हैं, प्राथमिक द्वितीयक भी पहचानना है, एलिलिक हैलाइड भी पहचानना है, बेंजाइलिक विनाइलिक सारे पहचानने हैं। जैसे पिछला क्वेश्चन था वैसे ही हमारा ये भी क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सी एच थ्री फिर सी एच और यहाँ पर फिर सी एच, ये वाला सी एच, फिर यहाँ पर आ जाएगा सी एच थ्री, यही होगा। फिर इस सी एच के साथ यहाँ पर जुड़ा हुआ है ब्रोमीन और इस सी एच के साथ जुड़ा हुआ है क्लोरीन। अब इस यौगिक का नाम क्या होगा, इस यौगिक का नाम को जानने से पहले हम देखेंगे कि इसकी गिनती कहाँ से शुरू करें। तो इसकी गिनती वहां से शुरू होगी जहां पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर पहले आ रहा होगा। ये सी एल क्लोरीन बाद आता है, बी आर पहले आता है, बी पहले आता है या सी पहले आता है, तो हमारे पास बी पहले आता है। तो इसका मतलब क्या है, हम गिनती वहां से शुरू करेंगे जहां से पहले अल्फाबेटिकल ऑर्डर आ रहा होगा। तो वन टू थ्री और ये फोर। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू ब्रोमो फिर डैश थ्री क्लोरो और चार कार्बन है तो चार कार्बन के लिए क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा ब्यूटेन। इस यौगिक का नाम हुआ two bromo three chloro butane. अब यहाँ पर दो हैलाइड लगे हुए हैं, एक लगा हुआ है सी एल, एक लगा हुआ है बी आर. अब इसमें हम तृतीयक, द्वितीयक और प्राथमिक हम ढूंढ नहीं सकते हैं क्योंकि दो लगे हुए हैं, एक ये वाले कार्बन से लगा हुआ है, एक ये वाले कार्बन से लगा हुआ है, तो इनको अलग अलग मेंशन करना होगा। जो हमारा क्लोरीन है वो भी क्या है यहाँ पर सेकेंडरी एल्किल हैलाइड है, और जो ब्रोमीन है वो भी यहाँ पर क्या है सेकेंडरी एल्किल हैलाइड है। ये वाला कार्बन ये इससे जुड़ा हुआ है, इससे जुड़ा हुआ है दो, ये वाला कार्बन इससे जुड़ा हुआ है, इससे जुड़ा हुआ है, तो इसमें हम मेंशन नहीं कर सकते हैं कि कौन सा प्राइमरी है कौन सा सेकेंडरी है। अगर दोनों की बात करें तो दोनों हमारे क्या हैं, सेकेंडरी एल्किल हैलाइड हैं। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास कुछ अलग टाइप का है, निम्नलिखित यौगिकों में से सबसे अधिक द्विध्रुव आघूर्ण किसका होगा। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि द्विध्रुव आघूर्ण होता क्या है। यहाँ पर दे रखा है किसी ध्रुवीय अणु यानी कि जिसके पास डाइपोल होगा, यानी कि आपको पता है कि सी एच थ्री और यहाँ पर हमारे पास होगा एक्स, इनका डाइपोल होता है, यानी कि ये दो पोल में होते हैं, आपको पता है। इस पर होता है पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पर होता है पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। अब देखिए यहाँ पर किसी ध्रुवीय अणु में किसी एक परमाणु पर उपस्थित आवेश की मात्रा, यानी कि किसी एक परमाणु पर जितना आवेश होगा उसकी मात्रा, उसको हम प्रदर्शित करते हैं स्मॉल क्यू से, तथा दोनों परमाणु के नाभिकों के मध्य की दूरी, यानी कि दो चार्ज के मध्य की दूरी कितनी होगी वो हम देखते हैं डिस्टेंस से डी। नाभिकों के मध्य की दूरी के गुणनफल को द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं, यानी कि किसकी अधिक इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता होगी, कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, उसी का सबसे ज्यादा द्विध्रुव आघूर्ण होता है। ठीक है, चलिए आगे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर इन यौगिकों की ज्योमेट्री बना देंगे। तो ज्योमेट्री किस प्रकार से बनेगी इसकी, ये हो गया यहाँ पर कार्बन, ये इसके साथ जुड़ा हुआ है यहाँ पर, इसकी ज्योमेट्री कुछ इस प्रकार से ही होगी ना। हमने देखा इसकी ज्योमेट्री कैसी होती है, चतुष्फलकीय होती है, तो चतुष्फलकीय ज्योमेट्री तो इसी प्रकार से होगी। यहाँ पर मान लिया मैंने सी एल ले लिया, यहाँ पर ले लिया एच, यहाँ पर भी ले लिया एच, यहाँ पर सी एच थ्री होना था और यहाँ पर ले लिया मैंने, सॉरी यहाँ पर C H two C L two होगा, ठीक है, और यहाँ पर ले लिया मैंने सी एल। ठीक उसी प्रकार से इस यौगिक का भी यहाँ पर स्ट्रक्चर बना देंगे, सी यहाँ पर आ जाएगा सी एल, यहाँ पर भी आ जाएगा सी एल और यहाँ पर भी आ जाएगा सी एल और यहाँ पर आ जाएगा एच। ठीक है, यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे सी एल और यहाँ पर सी एल और यहाँ पर हो जाएगा सी एल और यहाँ पर भी हो जाएगा सी एल। इन यौगिकों पे आप देखेंगे कि क्या-क्या समानता है और क्या-क्या भिन्नता है।
समानता तो इनमें कुछ भी नहीं दिख रही है, सिर्फ यही समान है ये कि ये क्लोरीन से बना हुआ है और हाइड्रोजन से बना हुआ है इन दोनों में, और यहाँ पर, यहाँ पर क्लोरीन क्लोरीन है, ठीक है। अब आपको देखना यह है जब आपके पास इस प्रकार के यौगिक मिलेंगे तो उन यौगिकों का डाइपोल मोमेंट हमेशा शून्य होगा, ठीक है। वे अणु जो समान परमाणु से मिलकर बने होते हैं उनका डाइपोल मोमेंट हमेशा जीरो होता है। जैसे आप देखेंगे एच टू ओ का डाइपोल मोमेंट, एच टू ओ नहीं एच टू का डाइपोल मोमेंट शून्य होता है, वैसे ही सी एल टू का डाइपोल मोमेंट जीरो होता है, ओ टू का जीरो होता है, एन टू का जीरो होता है। इस प्रकार के जो एक ही अणु से बने होते हैं उनका डाइपोल मोमेंट हमेशा जीरो होता है, ठीक है। डाइपोल मोमेंट को हमेशा तीर के निशान से दर्शाते हैं। इस प्रकार का तीर बना होगा, तीर का निशान हमेशा उस तरफ होगा जिसका डाइपोल मोमेंट सबसे अधिक होगा, यानी कि जो सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक होगा उसकी तरफ तीर का निशान होगा, और जो उस यौगिक में सबसे कम विद्युत ऋणात्मक होगा उसकी तरफ इस प्रकार का डैश का निशान लगा दिया जाएगा। जैसे हम देखेंगे सबसे पहले वाला, इसमें आप देख पा रहे होंगे Cl अधिक विद्युत ऋणात्मक है, यहाँ पर भी आप देखेंगे इस प्रकार से होगा, यहाँ पर भी आप इसी प्रकार से देखेंगे, यहाँ पर भी इसी प्रकार से देखने को हमें मिल रहा है। कार्बन हमेशा हैलाइड से कम विद्युत ऋणात्मक होता है, इसीलिए उसका डाइपोल मोमेंट भी कम होता है। आप कह सकते हैं dipole moment is proportional to the electronegativity. तो इस प्रकार के यौगिक में आप तो समझ पा रहे होंगे, मैंने अभी समझाया कि जो एक ही परमाणु से बने यौगिक होते हैं उनका डाइपोल मोमेंट हमेशा शून्य होता है, तो यहाँ पर म्यू इक्वल टू हो जाएगा जीरो, ठीक है। इसको हमें ज्यादा डिस्कस करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि आप जब भी इस प्रकार के यौगिक देखेंगे तो उनका डाइपोल मोमेंट हमेशा और यौगिकों से कम होगा, यानी कि शून्य आप कह सकते हैं, क्योंकि जो ये यौगिक होते हैं ये सममित यौगिक होते हैं और सममित यौगिक का डाइपोल मोमेंट हमेशा जीरो होता है। अब आप देखेंगे यहाँ पर इस प्रकार के यौगिक को, यहाँ पर मैंने कहा था डाइपोल मोमेंट को इसी प्रकार से दर्शाएँगे कि जो अधिक विद्युत ऋणात्मक होगा उसकी तरफ तीर का निशान होगा और जो कम विद्युत ऋणात्मक होगा उसकी तरफ हम डैश कर देंगे। यहाँ पर हाइड्रोजन और कार्बन का दे रखा है, तो कार्बन हमेशा हाइड्रोजन से अधिक विद्युत ऋणात्मक होता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये अलग-अलग परमाणु से बने हुए हैं, यहाँ पर H भी है, Cl भी है, ठीक है। तो यहाँ पर दो तीर तो ऊपर की तरफ दिख रहे हैं, एक ये वाला तीर, एक ये वाला तीर, और दो नीचे की तरफ दिख रहे हैं। तो इनका जो डाइपोल मोमेंट है वो कुछ ना कुछ होगा, इनका शून्य तो नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डाइपोल मोमेंट है वो एक्सपेरिमेंटली लिया जाता है। तो यहाँ पर सिर्फ आपको ये देखना है कि डाइपोल मोमेंट किसका अधिक होगा, इसकी वैल्यू नहीं देखनी है, ठीक है। वैल्यू तो आएगी भी नहीं, एग्जाम में जो पूछा जाएगा बस यही पूछा जाएगा कि निम्नलिखित यौगिकों में सबसे अधिक डाइपोल मोमेंट किस यौगिक का है। दूसरा हम यहाँ पर देखेंगे डाइपोल मोमेंट इसी तरह से देखेंगे, क्लोरीन का सबसे अधिक है, इसमें भी क्लोरीन का सबसे अधिक है, और यहाँ पर कार्बन का सबसे अधिक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तीन तीर के निशान लगे हुए हैं ऊपर की तरफ, और एक लगा हुआ है नीचे की तरफ। तो इसका मतलब है कि इसका डाइपोल मोमेंट सबसे अधिक होगा क्योंकि यहाँ पर तीन ऊपर की तरफ है। देख ले रहे हैं आप, तीन ऊपर की तरफ है, यानी कि ऊपर की तरफ इसका डाइपोल मोमेंट अधिक है, नीचे की तरफ सिर्फ एक ही है, तो तीन अधिक है, तो इसका डाइपोल मोमेंट इन यौगिकों से अधिक होगा। अगर हम एक्सपेरिमेंटली बात करें तो इसका डाइपोल मोमेंट लगभग होता है 1.62 डी। डी क्या है यहाँ पर? डी होता है डिबे, डिबे डाइपोल मोमेंट की यूनिट है, ठीक है। इसका अगर हम यहाँ पर देखें तो इसका होता है यहाँ पर 1.03 डी। ये हमें एक्सपेरिमेंटली दिया जाता है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि जो हमारे पास सममित कार्बन होगा या आप कह सकते हैं एक ही परमाणु से निर्मित जो यौगिक होगा उसका डाइपोल मोमेंट हमेशा जीरो होता है। दूसरी चीज आपको याद रखनी है, दो परमाणुओं के बीच में विद्युत ऋणात्मकता का जितना अधिक अंतर होगा डाइपोल मोमेंट का मान उतना ही अधिक होगा। आप कह सकते हैं dipole moment is directly proportional to the electronegativity. यहाँ पर ये प्रश्नोत्तरी सीरीज समाप्त होती है। मिलेंगे अगले टॉपिक में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।